जे हिन दोस्तों मेरा नाम है अविशेक इसका नाम है Realme 8 इसका नाम है OnePlus Nord 2 5G और आप देखना शुरू कर चुके हैं AR Unbox दोस्तों इस वीडियो में हम करने वाले हैं दोनों स्मार्ट फोन के बीच में Speed Test comparison जहाँ पे हम करेंगे Boot Speed Test, Application, Opening Speed Test दोनों फोन को सेम Wi-Fi से कनेट करने के बाद Wi-Fi Speed Test और RAM Management के साथी साथ वीडियो रेंडरिंग Speed Test करने वाले हैं बट आपके मन में एक सवाल आएगा कि ये दोनों फोन का comparison क्या genuine है क्योंकि दोनों बहुत ही अलग-अलग devices हैं एक आपको 16,000 का मिलता है एक आपको मिलता है प्रॉक्स 30,000 का बट दोस्तों मैं इस वीडियो में दिखाना चाहता हूँगी एक 15 या 16,000 के phone और 30,000 के phone में इस वीड में actual में क्या difference होता है वीडियो बहुत यादा interesting और useful है आईए भी नकिशी देरी के इस वीडियो को आरम्भू करते हैं तो दोस्तों अब हम बात करते हैं दोनों phones के कुछ specification की यहाँ पे Realme 8 में आपको मिलता है MediaTek का Helio G95 प्रोसेसर हमारे पास Realme 8 का जो variant है दोस्तों वो है 6GB, 128GB साथ यह रन कर रहा है Realme UI 2.0 और Android 11 पे बाकि लेटेस्ट वेर इसमें रन कर रहा है जो कि है A.21 वहीं पर हम बात करते हैं दोस्तों OnePlus Nord 2 5G के बारे में तो इसमें आपको प्रोसेसर मिलता है वो मिलता है Dimensity का 1200 साथ इसमें जो हमारा storage variant है वो है 12GB, 256GB यानि Realme 8 का just double, साथ हम बात करते हैं software की जिसमें आपको Oxygen OS version 11.3 के साथ Android 11 रन कर रहा है बाकि इसमें भी जो software version है वो एक दम latest है, साथ ही दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं कि हमने यहाँ पर 12 अप्लिकेशन सेलेट किये हैं जिनको हम नार्मली डेली लाइफ में यूज करते हैं जिनके हम Speed Test करने वाल है उसके साथ ही मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूं हमारे दोनों फोन सेम वाई-फाई यहाँ पर जो Boot Speed Test के हम स्पीड की बात करें तो यहाँ पर 0-2 आपको करीब 5 सेकंड पहले ओपन हो जाता है दिन हमारा ओपन होता है Realme 8 तो दोस्तों अप्लिकेशन ओपनिंग टेस्ट स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूं ताकि सारी चीज़े क्लियर रहें आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर दोनों फोन सेम वाई-फाई से कनेक्रेड हैं दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं नौल 2 में सबसे पहले ओपन हुआ है आइमाजान देन ओपन हुआ है Realme 8 में बाकि मैं बता दूँ कि हमारे जितने भी अप्लिकेशन हमने सेलेट किये हैं सब में सेम आईडी ही लॉगी नहीं रह मैंने चेक करने के लिए मैंने यहाँ से एक एक पेज दोनों में ओपन कर दिया है नेक्स हमारा अप्लिकेशन है दोनों फोन्स का स्टॉक केमरा उसको भी हम ओपन करके चेक करते हैं यहाँ पर आई थिंक दोस्तों की नौल 2 में पहले ओपन हुआ इसको भी हम ओपन करके चेक करते हैं होमपेज सबसे पहले आपको नोटिस होता है वन प्लस नौर्ड 5G में दिन आपको नोटिस होगा रियल मी एट में बट हम फाइनल ओपनिंग का बेट करते है दिन दोस्तों बात करें तो आप लोग देख सकते हैं कि दोनों फोन्स में BGMI ओपन हो चुका है सबसे पहले ओपन होता है वन प्लस नौर्ड 2 में बट उसी के जश्ट एक या दो सेकेंड बात ही रियल मी एट में भी ओपन हो जाता है दिन दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि Google Chrome सबसे पहले ओपन हुआ नौर्ड 2 में दिन ओपन होता है रियल मी एट में बाकि रहे में में चेक करने के लिए यहां से हम दोनों में एक एक पेज ओपन कर देते हैं अलग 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 ताकि बात में हम जब जब रहे में दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि इंस्टाग्राम भी सबसे पहले ओपन होता है रियल मी एट में बाकि यह हमारा एयरंबॉक्स का इंस्टाग्राम पेज अगर आपने फॉलो नहीं किया तो यहां पे फॉलो कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी नेक्स्ट अप्लिकेशन है दोस्तों डिजनी प्लस होट इस्टार इसको भी हम ओपन करके चेक करते हैं देन आप नोटिस करेंगे कि सबसे पहले ओपन होता है नौल टू में उसके एक सेकंड बाद ही ओपन हो जाता है रियल मी एट में नेक्स्ट अमारा अप्लिकेशन है क में चेक करने के लिए यहां से जी ओफन को ऑपन कर दिया है नेक्स्ट हमारा अप्लिकेशन है दोस्तों यूट्यूब यह भी आप देखेंगे कि सबसे पहले ओपन होता है नौड टू में उसके बाद ओपन होता है रियल मी एक में बाकि कि हमारा दोस्तों जो next application है वो speed test का तो सबसे पहले तुम इसमें चेक करेंगे कि कौन से फोन में application सबसे पहले open होता है उसके बाद दोनों फोन से वाई-फाई से connected है देन सबसे जाधा internet speed कौन से फोन में आती है सबसे पहले मैं speed test application को open करता हूँ जिन आप नोटिस करेंगे कि वाई-फाई speed के final result की दिन आप लोग देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे just double से भी ज्यादा differences देखने को मिलेगा बाकि यहाँ पे जो speed है वो भी आपको nord 2 में better मिलती है लास्ट application है दोस्तों मारा बीन application इसको हम open करके application opening speed चेक करेंगे दिन हम यहाँ पे same video दोनों में export करके हम दिन चेक करेंगे कि सबसे पहले video concept होने export या render होती है दिन सबसे पहले मैं बीन application को open करता हूँ दिन आप नोटिस करेंगे कि बीन application realme 8 में सबसे पहले open होता है उसके बाद open होता है नौट 2 में जो कि पहला application है realme 8 में सबसे पहले open होने वाला बाकि दूस्तों यहाँ पे लगने वाला है तो दोस्तों यहाँ से हमने 4K वीडियो को दोनों में same video यहाँ पे add कर लिए बाकि हम export के option पर जाते हैं उसके बाद इस video को हम 1080p में ही default setting पे 30PS में export करते हैं बाकि दोस्तों हम बात करते हैं final result की यहाँ पे video rendering की आप लोगों ने देखा एकदम दोनों में same performance मिलता है बट realme 8 माइनूट से आपको आगे नोटिस होगा अभी हम दोस्तों दोनों फोन्स का rhyme management चेक कर लेते हैं बाकि मैंने आपको अल्री बताया है कि एक में 6GB का RAM मिलता है जो कि realme 8 में आपको 12GB का RAM मिलता है बाकि हमने आप अलग-अलग application में अलग-अलग pages open करके रखे थे दें सबसे पहले मैं open करता हूँ Amazon तेरा आप लोग दोएक पाएंगे कि दोनों फोन्स में Amazon reload होता है बाकि यहाँ पर नेक्ट ओपन करते हैं BGMI दोस्तों आप लोग देखेंगे कि नौल 2 में अलेडी background में था बट यहाँ पर realme 8 में reload होता है बाकि नेक्स टम ओपन करते हैं Google Chrome Google Chrome आप लोग देखेंगे कि नौल 2 में background में था realme 8 में सेम पेजी रिए रिएड़ोट होता है नेश्ट हम open करते हैं Google Play Store, Google Play Store दोनों फोन्स में background में run कर रहे हैं, नेश्ट हम open करते हैं YouTube, इसमें भी आपके same दोनों application background में run कर रहे हैं, नेश्ट हम open करते हैं Jio7, यहाँ पे Realme 8 में आप लोग देखेंगे कि यह background में था, नेश्ट हम open करते हैं दोस्तों, यह जो कि हमारा last application है BN, जो कि अभी हमने video rendering किया हुआ था, यहाँ पर भी आप देखेंगे कि same आपको जो भी application है, दोनों background में run कर रहे हैं, वह दोस्तों अभी हम बात करते हैं final conclusion की, application opening speed test की बात करें, जय हिंद,